सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy live पर। तो दोस्तों आज एक खुशी का भी दिन है, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं। एल आई सी ए डी ओ का फाइनल रिजल्ट आ चुका है और बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आए हैं। आज रात में बेस्ट 200 सीरीज़ में मैं उन बच्चों के मैसेजेस का स्क्रीनशॉट भी लेके आऊँगा और बहुत सारे तो टेलीग्राम पे भी मैं भेज दूंगा। अभी तक अभी मैंने सारे दिन के PDF भी भेज दिए हैं। तो बहुत शानदार आज का दिन भाई, बहुत खुशी मिलती है जब हम लोग मेहनत करते हैं और जब उसका रिजल्ट आता है तो बहुत मज़ा आता है। तो दोस्तों सब लोग फटाफट से जुड़ जाइए और सेशन को दोस्तों दबा के शेयर कर दीजिए। देखिए यहाँ शिवानी बता दी सर 28 जून है, इंश्योरेंस अवेयरनेस डे है और नेशनल लॉजिस्टिक डे है। क्या बात है, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, प्रणाम भाई सभी को, राधे राधे। तो चलिए दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से क्लास अपनी शुरू करते हैं। वीकली current affairs संडे को होता है दोस्तों, और current affair जीके जीएस की क्लास जो है वो शाम को 7 बजे हो रही है। और current affair best 206 month current affair की सीरीज दोस्तों ये हो रही है आपकी आ, रात को 9 बजे कर दी गई है। कितने बजे कर दी गई है? 9 बजे कर दी गई है। ओके क्लियर है। शाम को 7 बजे होती थी ये क्लास, अब 9 बजे कर दी गई। आपके फरमाइश पे दो काम किए गए, एक तो ये क्लास 6 बजे और वो क्लास 9 बजे। ओके, करंट अफेयर की क्लास 6 बजे हो गई है, 7:45 वोकैब शो और 8 बजे एडिटोरियल शो दोस्तों, ठीक है। रेलवे की क्लास 9 बजे से 10:30 बजे तक, एसएससी सीएचएसएल की क्लास 11 बजे से 2 बजे तक, आईबीपीएस पीओ क्लर्क की क्लास 3 बजे से 5 बजे तक, यूपी बिहार कांस्टेबल क्लास 6 बजे से 8:15 बजे तक और आरआरबी पीओ क्लर्क की क्लास 7 से 8:30। रात को 9 बजे दोस्तों आपकी फेवरेट क्लास सिलेक्शन वाली, अभी आज भी बच्चे ने अभी मैसेज किया कि सर आपका बेस्ट 200 जो है वो अल्टीमेट रहा और हमारे सिलेक्शन का बहुत बड़ा कारण रहा। तो ये क्लास दोस्तों रात को 9 बजे होती है आपकी सिलेक्शन वाली क्लास। ये क्लास आपको सारे current affairs से रूबरू कराती है और वो आपको रिवाइज करा देती है। लेकिन ये क्लास मेन क्लास है, वो रिवीजन क्लास है, क्योंकि इस क्लास में सारे करंट अफेयर कवर होते हैं। सबसे ज्यादा, इससे ज्यादा कहीं और मिले तो आप वहां पे कर लीजिए, लेकिन इससे ज्यादा कहीं और मिलेगा नहीं दोस्तों। सुल्तान बैच 9 सब्जेक्ट 6 टीचर मिलके पूरा पढ़ा रहे हैं 550 रुपए में। W S live code use करो, मंथ एंड चल रहा है इस समय 5% की जगह 25% का डिस्काउंट चल रहा है। ये बहुत सुनहरा अवसर है। ऐसे भी अगर जरूरत नो भी है तो भी ले लो, क्योंकि भाई 25% डिस्काउंट हो गया तो ये तीन चार सौ रुपये में भी हमको लगता है उसी के बीच में आ जाएगा। और तीन चार सौ रुपये में तुमको पॉलिटी अगर पूरे सब्जेक्ट मिल जाए एक साथ, हिस्ट्री मिल जाए, ज्योग्राफी मिल जाए, साइंस मिल जाए, इकोनॉमी मिल जाए, तो मुझे लगता है खाली जीएस की से ही तुम्हारा पैसा वसूल हो जाएगा, जो कि तीन टीचर जीएस के मिलके तुमको ये सारे सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, है कि नहीं। भारत में पहली हाइड्रोजन संचालित ट्रेनें 2030-23 के अंत तक किस राज्य से शुरू होने की उम्मीद है दोस्तों? किस राज्य से हो, शुरू होने की उम्मीद है? तो दोस्तों ये हरियाणा के जिंद में इसकी फैक्ट्री बन रही है। कहां पर बन रही है मेरे भाई? हरियाणा के जिंद में इसकी फैक्ट्री बन रही है। याद रखिएगा, हाइड्रोजन ट्रेन दुनिया का पहला जर्मनी में बना चला और पहली ड्राइवरलेस ट्रेन भी दोस्तों जो है सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन भी जर्मनी में चली थी। ये क्वेश्चन परसों वीडियो के पेपर में पूछा गया था, ठीक है। एशिया में चाइना ने चलाया है। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। तो दोस्तों ये पहला हाइड्रोजन प्लांट लग रहा है जहां पे हाइड्रोजन ट्रेनें बनेंगी। ओके, और तब न चलेंगी, पहले बनेगी तब तो चलेगी, है कि नहीं? तो दोस्तों ये बात याद रखिएगा, जिंद में रेलवे जंक्शन के पास स्थापित किया जा रहा है और पानी से हाइड्रोजन का उत्पादन किया जाएगा। किससे? पानी से हाइड्रोजन का उत्पादन किया जाएगा। और पहला जो चलेगा दोस्तों ये 23-24 में चलेगा और उत्तर रेलवे पर जिंद और सोनीपत के बीच में चलेगा। जो पहला ट्रेन है प्रोटोटाइप जो है ये वहीं चलेगा दोस्तों। आठ बोगियों की हाइड्रोजन ईंधन आधारित ट्रेन पर्यावरण के अनुकूल होगी। हरियाणा की कैपिटल चंडीगढ़ है। मनोहर लाल खट्टर गवर्नर हैं, बंदारू दत्तात्रेय बंदारू दत्तात्रेय गवर्नर हैं, मनोहर लाल खट्टर चीफ मिनिस्टर हैं। चंडीगढ़ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं दोस्तों बनवारी लाल पुरोहित, जो कि पंजाब के भी राज्यपाल हैं, ठीक है। तो यहाँ चंडीगढ़ के अलग एडमिनिस्ट्रेटर हैं, पंजाब वाल और चंडीगढ़ सेम रहते हैं, हरियाणा के गवर्नर अलग हो जाते हैं। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। नीरज चोपड़ा के नाम पे आ, बिल्कुल स्टेडियम बना है। Night safari park, night safari यहाँ बना है कि जंगल सफारी बना है? नाइट सफारी तो मुझे लगता है यूपी में बना है ना। डार्क स्काई रिजर्व लद्दाख में, नाइट सफारी लखनऊ में, कुकरैल में, और हरियाणा में जो है वो सफारी, जंगल सफारी। दोस्तों कौन सी राज्य सरकार राज्य में 6000 करोड़ रुपए की लागत से अपनी पहली पानी के नीचे सुरंग बना रही है? तो दोस्तों अंडर वाटर टनल 6000 करोड़ में आसाम की सरकार बना रही है। दोस्तों अंडर वाटर टनल वाली मेट्रो तो अभी कलकत्ता में चली थी, आपको पता ही है, हुगली हुगली नदी के नीचे से एस्प्लेनेड तक, हावड़ा से एस्प्लेनेड तक चली थी, है ना।
चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों ये आसाम है जहां से कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे, जैसे कि यहां से क्वेश्चन पूछा गया था सब अभी परसों वीडियो के पेपर में, भारत का सबसे लंबा जो रिवर ब्रिज है, रोड ब्रिज है, ढोला सादिया, जिसे हम लोग भूपेन हजारिका सेतु कहते हैं, वो किस नदी के ऊपर है? और मैं तुम लोग को हमेशा पढ़ाता था कि ये लोहित रिवर के ऊपर है और ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी के ऊपर है। ये क्वेश्चन दोस्तों मेरे स्टूडेंट जो है एक्स्ट्रा ले गए और वो उन सिलेक्शन में वो एक नंबर ऊपर होंगे और एक एक नंबर पे हजारों विद्यार्थी रहते हैं। उसके बाद पूछा गया दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली आइलैंड, वो किस पर है? वो ब्रह्मपुत्र नदी पर है, जहां से मैं हमेशा बताता हूं आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, वाटरवे मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल सांसद है, वो क्वेश्चन पूछ लिया। और भी बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछे, हाइड्रोजन ट्रेन पूछा है ना, और भी बहुत सारे चीजें पूछी, भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म पूछा हुबली कर्नाटक में जो स्वामी सिद्धरोद्दा रेलवे स्टेशन में है। ऐसे बहुत सारे स्टैटिक जीके जो मैं इंडियाज लार्जेस्ट बिगेस्ट पढ़ाता हूँ स्टैटिक जीके में, वहीं से सारे क्वेश्चन पूछ लिए गए दोस्तों। और इंडियाज बिगेस्ट में मैं हमेशा पढ़ाता हूँ। आसाम की कैपिटल दिसपुर है, हेमंत बिस्वा शर्मा चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री डायरी नंबर वन इसकी बुक, इनकी बुक है, और बैडमिंटन फेडरेशन के हेड हैं गुलाब चंद कटारिया, यहाँ के नए गवर्नर बने हैं। यहाँ पे ओरांग नेशनल पार्क का नाम राजीव गांधी का नाम हटा दिया गया, उसमें से दो नए नेशनल पार्क बने हैं, देहिंग पटकाई नेशनल पार्क और रायमोना नेशनल पार्क। पांच की जगह सात नेशनल पार्क यहाँ हो गए। काजीरंगा और मानस दो नेशनल पार्क जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आते हैं। काजीरंगा एक सिंग वाले गैंडे के लिए फेमस है और मानस नेशनल पार्क तो दोस्तों भूटान तक फैला है। इसी मानस नदी के ऊपर गजराज कोर भारतीय सेना की, उसने दोस्तों ऑपरेशन जल राहत भी आयोजित किया था। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? असम के गमछा को जीआई टैग है, हाँ, जुडिमा राइस वाइन को है, very good. Manas, Nameri, Kaziranga, Dibrugarh, Saikhowa, Raimona, Dehing Patkai, very good. Tezpur लीची, Judima rice wine, very good. वाह वाह वाह, बहुत अच्छा, शानदार मेरे शेरों, बहुत बढ़िया। शिवानी, मोनिका, सचिन, सचिन व्यवहारे, सचिन कुमार, रोशनी, खतरनाक, मोनिका, सब खतरनाक खेल रहे हैं इस समय। सिलेक्शन लेके मानोगे क्या तुम लोग, हैं? ऐसे नहीं मानोगे क्या? तो दोस्तों जो है ये बात याद रखिएगा, आसाम में आपका बोगीबिल ब्रिज भी है, सबसे लंबा रेलवे ब्रिज वो ब्रह्मपुत्र नदी पर है। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा, सब असम से अरुणाचल को जोड़ते हैं, असम से अरुणाचल के सारे विवाद भी सॉल्व हुए। दोस्तों कौन सा शहर 7 से 8 जुलाई को अर्बन 20 मेयरल समिट की मेजबानी करेगा? अर्बन 20 मतलब दोस्तों हो गया मेयर जो है वो शहर में ही होते हैं। तो दोस्तों जो है यहाँ पे मेयर जो है वो चुने गए हैं दोस्तों जो है सम्मेलन के लिए अहमदाबाद में जुटे गए हैं दोस्तों। तो ये जी ट्वेंटी की सारी प्रेसिडेंसी जो है सारी लेवल की मीटिंग इंडिया में हो रही है। तो दोस्तों जो है अगर देखा जाए तो अहमदाबाद में जो है पहली मीटिंग भी यहीं पर हुई थी 9 से 10 फरवरी को, जो देखा गया था अर्बन 20 का, ठीक है, ओके क्लियर है। तो अर्बन 20 का मेन सेक्रेटरिएट दोस्तों वो अहमदाबाद को ही बनाया गया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं अहमदाबाद वर्तमान में छठे चक्र के लिए अर्बन 20 का चेयर है। इसे तकनीकी सचिवालय के रूप में जो ये जो है आपका national institute of urban affairs, इसको सेक्रेटरिएट बनाया गया। जैसे कि बिजनेस 20 का सेक्रेटरिएट बनाया गया कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के ऑफिस को, वैसे ही, ठीक है, क्लियर है। और नोडल मंत्रालय के रूप में दोस्तों किसको चुना गया, तो आपके जो housing and urban affair ministry है उसको नोडल मिनिस्ट्री के रूप में चुना गया, उसके टेक्निकल सचिवालय को, ठीक है। अर्बन मिनिस्टर कौन है? Housing and urban minister Hardeep Singh Puri हैं। वो यूपी के राज्यसभा के कोटे से जाते हैं, जबकि हैं पंजाब के, वहां से हार गए थे एमपी का चुनाव। दोस्तों यही हमारे petroleum and natural gas minister भी हैं, ओके। दोस्तों जी ट्वेंटी की बात करें तो जी ट्वेंटी छब्बीस सितंबर 1999 को आई थी। 2008 में पहला समिट अमेरिका में हुआ था। 19 देश और यूरोपियन यूनियन इसके मेंबर हैं। 9 अलग से देशों को भारत ने इनवाइट किया। दोस्तों जी ट्वेंटी के शेरपा अमिताभ कांत हैं, कोऑर्डिनेटर हर्षवर्धन सिंगला है, सिविल ट्वेंटी के हेड माता अमृता आनंदमयी है, बिजनेस ट्वेंटी के हेड एन चंद्रशेखरन है। जी ट्वेंटी के रिसेंट की मीटिंग्स की बात करें तो 22-23 जून को पटना बिहार में लेबर इंगेजमेंट मीटिंग हुई। एग्रीकल्चर मिनिस्टर मीटिंग दोस्तों जो है वो हैदराबाद तेलंगाना में हुई है 15-17 जून को। 16-17 जून को भोपाल में साइंस 20 की मीटिंग हुई है दोस्तों, और वीमेंस 20 की मीटिंग 15 जून को महाबलीपुरम तमिलनाडु में हुई है। फोर्थ एजुकेशन वर्किंग ग्रुप की मीटिंग पुणे महाराष्ट्र में हुई है 19 से 21 जून के बीच में। इसके अलावा दोस्तों कुछ हाईलाइटेड मीटिंग्स की बात करें तो सौवीं मीटिंग एग्रीकल्चर साइंटिस्टों की वाराणसी में हुई थी। जी ट्वेंटी पार्क दिल्ली में ओपन हुआ। थर्ड एम्प्लॉयमेंट वाली मीटिंग इंडिया के बाहर हुई थी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर जेनेवा में। और थर्ड टूरिज्म वाली जो मीटिंग हुई थी वो श्रीनगर में हुई थी, जिसमें पाकिस्तान और चाइना ने जो है विरोध किया था, ठीक है, कि कश्मीर में ना करो। दोस्तों किस आईटी सर्विसेज कंपनी ने उद्यम ग्राहकों के लिए निजी 5G नेटवर्क की तैनाती के लिए राज्य के स्वामित्व वाली बीएसएनएल के साथ साझेदारी करी है? तो दोस्तों which IT services company has partnered with state owned BSNL for the deployment of private 5G network for enterprise customer? तो दोस्तों यहाँ L and T technology, Larsen and Toubro technology ने दोस्तों जो है यहाँ पे बीएसएनएल के साथ टाई अप किया है। बीएसएनएल को भी रिवाइवल पैकेज भी मिला है दोस्तों, और बीएसएनएल फिर से जो है अब जो है 4G और 5G गांव-गांव तक ले जाने के लिए अपनी कमर कस रहा है। देखते हैं कि इस डूबती हुई कंपनी को भारत सरकार कब तक रिवाइवल पैकेज दे दे के आगे बढ़ाती रहेगी। <clears throat> ये सर्विस इंडस्ट्री है, यहाँ सरकारी कंपनियां सक्सेसफुल नहीं होंगी दोस्तों सर्विस इंडस्ट्री में। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? What is the rank of India in the global competitiveness index? तो दोस्तों यहाँ पर भारत का जो स्थान आया है वो 40वां स्थान आया है दोस्तों ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में। अगर देखा जाए तो पहले नंबर पे दोस्तों डेनमार्क है, और दूसरे नंबर पे आयरलैंड है, और तीसरे नंबर पे दोस्तों जो है वो स्विट्जरलैंड है, चौथे पे सिंगापुर है, पांचवें पे नीदरलैंड है, छठवें पे ताइवान है, हांगकांग है, स्वीडन है, अमेरिका है, यूएई है। आप कहते हो कि सर आप केवल टॉप 5 ही क्यों बताते हैं, आगे क्यों नहीं बताना चाहते हैं? तो क्योंकि भैया तुम्हारे ऑप्शन में 5 ही होते हैं ऑप्शन, बहुत 4 होंगे एसएससी में, बैंक में ज़्यादा ज़्यादा 5 होंगे, तो इसलिए मैं 5 से ज़्यादा बताता नहीं हूँ, क्या फ़ायदा 5। लेकिन याद करके रखो अपने ऑप्शंस, अगर कभी ऑड वन आउट याद करने हो तो तुम्हें याद रहे, ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। तो डेनमार्क ने टॉप किया है, ये भी हमें याद रखना होगा, ओके। उसके बाद ये रिपोर्ट कौन जारी किया है? आईएमडी ने जारी किया है, ये बात भी याद रखिएगा, ओके, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। आईएमडी जो है international institute for management development ने इसको जारी किया है, ये याद रखिए, ओके। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अगर कुछ रिसेंट के इंडेक्स की बात करें तो लाइवेबिलिटी इंडेक्स में जो है वियना ऑस्ट्रेलिया की रैंक 1 रही है और इंडिया की जो है 141 रही है ना। दिल्ली जिसमें 141 पे रहा है, मुंबई 44 पे रहा है, चेन्नई 147 पे रहा है।
है ना। मुझे लगता है 141 पे दो रहे हैं, मुंबई और दिल्ली दोनों का टाई जो है टाई हुआ है। 144 पे चेन्नई, 147 पे अहमदाबाद, 148 पे Bengaluru. Global gender gap index में इंडिया 127वें पोजीशन पे है दोस्तों और आइलैंड ने टॉप किया है। हैंके एनुअल माइजरी इंडेक्स में इंडिया की 103 रैंकिंग है दोस्तों आ, और जिम्बाब्वे ने टॉप किया है दयनीय देशों में। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग 161 है मेरे भाई और नॉर्वे ने टॉप किया है। वर्ल्ड बैंक की लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग 38 है दोस्तों। वर्ल्ड के वेल्दिएस्ट सिटी लिस्ट में दोस्तों न्यूयॉर्क ने टॉप किया है और मुंबई इक्कीसवें नंबर पे, दिल्ली छत्तीसवें नंबर पे, कोलकाता तिरसठवें पे, हैदराबाद पैंसठवें नंबर पे। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए दोस्तों, हैप्पीनेस इंडेक्स में जो है, हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत ने दोस्तों जो है 126वां नंबर लाया है और इसको दोस्तों फिनलैंड हमेशा टॉप करता है, फिनलैंड हमेशा टॉप करता है। ओके, फिनलैंड ही नाटो का इकतीसवां मेंबर बना है, ये भी याद रखिएगा। पासपोर्ट इंडेक्स में अगर हेनले में देखा जाए तो एट्टी सेवेंथ नंबर है ना, और 144 नंबर आर्ट एंड कैपिटल में है ना, 87 है या 85 है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बैंकिंग पर आते हैं। एशिया एक्सिस बैंक ने दोस्तों वन व्यू फीचर अपने मोबाइल ऐप पे लॉन्च किया। पेटीएम ने यूपीआई एसडीके लॉन्च किया। एसडीके का फुल फॉर्म बताओ, कौन सा डेवलपमेंट किट है दोस्तों। कोटक महिंद्रा बैंक ने रिसर्व भी लॉन्च किया था और एक्टिव मनी भी लॉन्च किया। ऑटो स्वीप अकाउंट पच्चीस हजार से ऊपर बैलेंस होते ही एफडी में कन्वर्ट हो जाएगा। इंडियन ओवरसीज बैंक ने my account my name introduce किया। साउथ इंडियन बैंक ने भी अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है अकाउंट ओपनिंग के लिए। इंडियन बैंक ने दोस्तों जो है अभी मणिपाल के साथ, मणिपाल टेक्नोलॉजी के साथ टाई अप किया। इसका जो इसकी स्थापना 1907 में हुई थी। चेन्नई हेडक्वार्टर है, शांतिलाल जैन हेड हैं। दोस्तों पेटीएम ने अरुणाचल प्रदेश के साथ अभी टाई अप किया। इंडियन ओवरसीज बैंक ने Tamil Nadu state rural livelihood mission के साथ टाई अप किया। एयरटेल पेमेंट बैंक ने केयर के साथ टाई अप किया है। इंडस इंड बैंक ने वाइस के साथ और सिडबी ने एचडीएफसी बैंक के साथ दोस्तों क्या किया है, टाई अप किया है। ठीक है, टर्बो यूपीआई रेजर पे ने लॉन्च किया है। ठीक है, software development kit SDK, very good, बिल्कुल सही जवाब है। लाइक क्यों कम है भाई, लाइक क्यों नहीं किया तुमने? मैंने भी नहीं किया है।
भूल जाते हैं यार, जैसे तुम लोग भावनाओं में भूल भूल जाते हो वैसे मैं भी भूल जाता हूँ, तो याद दिला देना पड़ता है बीच में। मतलब बच्चे ऐसा नहीं है कि नहीं करते, वो याद नहीं रहता, तुरंत पढ़ने बैठ जाते हैं। तो लाइव चैट को क्रॉस करो, एक बार खटाखट लाइक मार दो। बात समझ में आ रही है दोस्तों? Indian renewable energy development agency IREDA has set up a state of the art business centre at which city? IREDA ने किस शहर में एक अत्याधुनिक बिजनेस सेंटर स्थापित किया है? तो ये इसने न्यू दिल्ली में किया है। कहां पे किया मेरे भाई? नई दिल्ली में किया है। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो किदवई नगर में दोस्तों एनबीसीसी ऑफिस कॉम्प्लेक्स में यहाँ पे बिजनेस सेंटर जो है इसने अपना ओपन किया है। ओके वेरी गुड, बहुत बढ़िया दोस्तों। इरडा जो है भारत सरकार की एक मिनी रत्न कैटेगरी वन कंपनी है। मिनी रत्न कैटेगरी वन कंपनी दोस्तों भारत में 62 कंपनियां हैं और अभी दोस्तों solar energy corporation of India जो है ये नई नई मिनी रत्न कंपनी बनी है। ठीक है, ओके। भारत में तेरह नवरत्न कंपनियां हैं दोस्तों, जिसमें कि अभी रेलवे वाली कोई कंपनी है जो कि अभी बनी है, है ना, तेरहवीं नवरत्न कंपनी। और महारत्न कंपनी दोस्तों हमारे देश में बारह है। ग्यारहवीं पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन बनी थी और बारहवीं बनी थी rural electrification company. Okay, clear है, बात समझ में आ रही है। रेल विकास निगम लिमिटेड तेरहवीं नवरत्न कंपनी बनी थी। हाँ बिल्कुल, रेल विकास निगम। दोस्तों कौन सी आईटी कंपनी है जिसने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन डील किया है डेनमार्क की डांस्के बैंक के साथ? दोस्तों यहां पे एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि डांस्के बैंक कहां की बैंक है, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। डेनमार्क दोस्तों अगर बात करें तो क्लाइमेट वाले में हमेशा टॉप पे रहता है और हम लोग रहते हैं सातवीं पोजीशन पे। और शुरू में वैसे ये थर्ड नंबर पे रहता है क्योंकि शुरू में वन टू थ्री तो खाली ही रहता है, है ना, वन टू थ्री। अभी सीओपी ट्वेंटी एट यूएई में होगा ना जब, तो उसी समय ये रैंकिंग आती है और वन टू थ्री खाली रहता है। जलवायु सम्मेलन के समय ये रैंकिंग आती है क्लाइमेट वाली। ओके, तो दोस्तों जो है अगर हम लोग बात करें तो इन्फोसिस ने टाई अप किया है डेनमार्क के डांस्के बैंक से। दोस्तों अगर बात करें तो बैंकों में जो सॉफ्टवेयर की सुविधा है वो इन्फोसिस और टीसीएस जैसी कंपनियां ही देती हैं। कैसे वो बैंक चल रहा है? भारत के कोई भी बैंक है उसमें सॉफ्टवेयर है तभी तो वो चल रहे हैं एक फॉर्मेट पे। तो दोस्तों इन्फोसिस और टीसीएस दुनिया भर में दोस्तों ये सर्विसेज देती हैं अलग अलग देशों के बैंकों को। ठीक है, तो चार सौ चौवन मिलियन अमेरिकी डॉलर का सौदा हुआ है। भाई साहब कितना ये सब कमाएंगे इन्फो सॉफ्टवेयर का इतना पैसा, बताइए क्या बात है। बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
तो दोस्तों लेकिन यहाँ पे कुछ अलग ही बात हो रही है। यहाँ पे बात हो रही है स्ट्रेटेजिक कोलैबोरेशन की। डांस्के with Danske Bank, Infosys will acquire Danske Bank IT centre in India. Infosys जो है वो डांस्के बैंक का आईटी सेंटर ही इंडिया में एक्वायर कर रहा है दोस्तों। ये बहुत बड़ी डील है। यहाँ इन्फोसिस पैसा दे रहा है डांस्के बैंक को, बाप रे बाप, है ना। नहीं नहीं, डांस्के बैंक आ, को सर्विस देगा इन्फोसिस। चलिए, मतलब उसके यहाँ के सेंटर को एक्वायर करा, यानी इन्फोसिस उन लोगों को ट्रेंड करेगा, उन लोगों को पूरा काम सिखाएगा और उन लोगों से काम करवाएगा बढ़िया से, ताकि टेक्नोलॉजिकल डांस्के बैंक और स्ट्रांग हो सके। ठीक है, तो बैंक के टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, प्रतिभाओं के लिए, क्षमताओं तक पहुंच को अनुकूलित करने में मदद करने के लिए इन्फोसिस का चयन किया गया। इन्फोसिस के हेड जो है सलील पारिख थे। ये पिछले साल क्वेश्चन आपके आरबीआई ग्रेड बी में पूछा गया था, दो दो हेड पूछे गए थे शायद, नहीं आरआरबी पीओ में दो दो हेड पूछे गए थे। इन्फोसिस के हेड सलील पारिख को क्यों पूछा गया था? इनकम टैक्स जो पोर्टल है भारत का वो भी इन्फोसिस ही देखता है, तो उसमें जो है गड़बड़ियां हो रही थी, इनकम टैक्स रिटर्न लोग नहीं भर पा रहे थे, भारत सरकार खजाने में चोट आ रही थी, तो भाई साहब सलील पारिख को तलब किया था फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने। क्यारीकोस मित्सोटाकिस ने किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है दोस्तों? अभी दोस्तों बराक ओबामा ने जो है कहा है कि अगर जो है मुस्लिम हितों का ध्यान नहीं रखेगा भारत तो वो टूट जाएगा। तो उस पे जो है निर्मला सीतारमन जी ने बराक ओबामा को कहा कि पहले आप बताइए, आप सात मुस्लिम देशों पे छब्बीस हजार बम गिराए, आपने मुस्लिम हितों का ध्यान बिल्कुल नहीं रखा, खामखा में मुस्लिम देशों पे बम गिराए, और आप हमें ज्ञान दे रहे हैं जहां हम डेमोक्रेसी हैं और हम समान नागरिक जो है कानून लेकर के सबको एक बराबर जो है करना चाह रहे हैं, सबको एक एक तराजू में तोल रहे हैं, हम जो है धर्मनिरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष और हर तरीके से इक्वल। और राजनाथ सिंह जी ने कहा कि मुसलमान देशों में भी बावन बहत्तर फिरके नहीं हैं, मुसलमानों के सभी कौम, सभी प्रजातियां बहत्तर फिरके शांतिपूर्ण तरीके से केवल भारत में रहते हैं, वरना आप किसी और मुस्लिम देश में भी चले जाएंगे तो सिया सुन्नी के मस्जिद में बम गिरा रहा है, सुन्नी सिया के मस्जिद में बम फेंक रहा है। तो इतने शांति से बहत्तर फिरके यहाँ पे रहते हैं जिनको सारी सुविधाएं मिलती हैं और कोई भेदभाव यहाँ तक कि वोटिंग तक में नहीं होता है, सबको बराबर का अधिकार है और बराबर का कानून हम लाना चाहते हैं, तो उससे भारत टूट जाएगा। ये आप लोग क्या विष मना रहे हैं? तो जो है उनको जो है जवाब दिया गया।
प्रॉपर तरीके से। क्यारी कोस मित्सोटाकिस जो है दोस्तों ये ग्रीस के जो है प्रधानमंत्री बने हैं। ग्रीस की जो है दोस्तों कैपिटल है एथेंस, है ना। और दोस्तों ग्रीस में एक ओलंपिया जगह भी है जहां से ओलंपिक की मसाल जलती है। अब बड़े सूर्य के रोशनी से जलाई जाती है वो बैटन मसाल, जो बैटन रिले होता है ओलंपिक का। ओलंपिक की शुरुआत यहीं से बताया गया है, ठीक है। बात समझ में आ रही है कि क्लियर है? चलिए वेरी गुड। फिनलैंड के पेट्री ओरपो हैं, शिवानी बता रही है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों ग्रीस जो है यहाँ पर एक ऐसा देश था जो दिवालिया हो गया, फ्री में बेच बेच, जो एक सरकार आती थी कहती थी हम फ्री बिजली पानी देंगे, एक आती थी कहती थी हम फ्री में महिलाओं को बस में सफर देंगे, मेट्रो में सफर देंगे। दिवालिया हो गया दोस्तों ये देश, इतना दिवालिया हो गया कि अपना ओलंपिक ही नहीं करा पाया, ओलंपिक भी नहीं करा पाया। मतलब ये लोग तो और और अलग लेवल पे खेल रहे थे। एक आते थे कहते थे हम पेंशन देंगे, एक आता था कहता था कि हम मकान बना देंगे सबको फ्री में। तो जब भाई वो फ्री में बनाने के लिए सरकार थोड़ी चुनी जा रही है, हम ही से पैसा लेके हम ही को फ्री में बना रहे हो। अरे भाई हमसे पैसा लो, कुछ काम करो, फिर जो है हमें हमें दो चाहे मत दो, कुछ डेवलपमेंट करो, लेकिन हम ही को लेकर फ्री में दोगे तो जीडीपी कैसे बढ़ेगी? दिवालिया हो गया। जब सब फ्री में पेंशन पा रहा है कौन काम करेगा? तो दोस्तों जो है इसलिए ये फ्री वाले चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, हमें छोटे मोटे लालच में नहीं पड़ना चाहिए। देखिए दिल्ली वाले कोई बिजली का बिल नहीं देते, हम चौदह हज़ार रुपये देते हैं, सोचिए कितना कष्ट है। लेकिन जो है बस भारत माता की जय बोलिए और दे दीजिए चौदह हज़ार का बिल, है ना। हाँ दोस्तों फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर जो है पेट्री ओरपो है, सना मरीन को रिप्लेस किया है। लातविया के प्रेसिडेंट एडगारिस रिनकेविक्स हैं। तुर्की के प्रेसिडेंट जो हैं जो है वो एर्डोगेन साहब है। और नाइजीरिया के प्रेसिडेंट बोला अहमद तिनुबू हैं। और पराग्वे के प्रेसिडेंट सेंटियागो पेना है। तो दोस्तों सच में दिल से बुरा लगता है दोस्त, दिल से बुरा लगता है। आ, बहुत ज़्यादा बिजली का बिल जो है सरकार ले रही है, बहुत ज़्यादा। दोस्तों अगर बात करें प्रेसिडेंट श्रीलंका के, तो श्रीलंका के रानिल विक्रमसिंघे हैं, नेपाल के रामचंद्र पौडेल हैं और बांग्लादेश के मोहम्मद शहाबुद्दीन है। बात समझ में आ रही है? हाँ दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को हाल ही में ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया गया, किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? बहुत ज़्यादा बिल भैया लेते हैं, तो भैया आप बिजली के बिल पे तो वोट दे नहीं रहे हो, अब हिंदू मुस्लिम पे वोट दोगे तो बिल तो देना ही पड़ेगा ना।
मंदिर मस्जिद के नाम पे वोट दोगे तो मंदिर मस्जिद बड़ा बनेगा, आप लोग को जो है बिजली के बिल चौदह पंद्रह हजार देना पड़ेगा। तो ये होता है, जैसा आप जिस बात के लिए वोट दिए उस बात को फैसिलिटी मिलती है। तो दोस्तों इजिप्ट जो है यहाँ पर जो है सम्मान दे रहा है नरेंद्र मोदी जी को ऑर्डर ऑफ द नाइल पुरस्कार। अब्दुल फतेह अल सीसी हैं दोस्तों, इजिप्ट यानी मिस्र के राष्ट्रपति हैं। मिस्र, काहिरा, इजिप्ट, कायरो, इंग्लिश में अलग हिंदी में अलग कहते हैं दोस्तों, ठीक है। ये तेरहवां ऐसा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो दोस्तों दुनिया भर के विभिन्न देशों ने मोदी जी को दिया है। अपने कार्यकाल के नौ वर्षों में प्रधानमंत्री मोदी जी को कई अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिले हैं, जिसमें अमेरिका द्वारा Legion of the Merit, Companion of the Order of Fiji और पलाऊ गणराज्य द्वारा इबेकल अवार्ड दिया गया है। पापुआ न्यू गिनी ने भी अभी अवार्ड दिया है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अभी मिस्र में कौन से मस्जिद में मोदी जी गए थे? मिस्र के पिरामिड का भी उन्होंने जो है जाके आठवां सात अजूबे हैं वो देखा। और किस मस्जिद में गए थे, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि वो मस्जिद कहाँ पर है, तो ऐसे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। बताइए कौन सा मस्जिद गए थे वो। दोस्तों यहीं पर स्वेज नहर भी है मिस्र में। मिस्र के राष्ट्रपति हमारे रिपब्लिक डे पे चीफ गेस्ट भी बने थे। इजिप्ट ही ब्रिक्स बैंक का नौवां मेंबर भी बना है। दोस्तों पीके उपन्यास के लिए साहित्य अकेडमी बाल पुरस्कार किसे दिया गया है? दोस्तों नॉवेल पेरुमाझायथे किंजू था कुल उपन्यास के लिए प्रिया एएस को दोस्तों साहित्य अकेडमी बाल साहित्य अवार्ड मिला है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार। मलयालम मतलब केरल की लैंग्वेज है दोस्तों मलयालम, ओके। इसी नॉवेल के लिए उन्हें दोस्तों Sahitya Akademi award for children literature मिल चुका है 2020 में। पचास हजार रुपए मिलेगा, कॉपर का प्लाक भी मिलेगा साथ में दोस्तों, ठीक है। दोस्तों 2014 में प्रिया ने क्या किया था? अरुंधति रॉय के बुकर पुरस्कार विजेता उपन्यास गॉड ऑफ स्मॉल थिंग का मलयाली में अनुवाद किया था, उसके लिए भी साहित्य अकेडमी अनुवाद पुरस्कार मिला था। इन्होंने अरुंधति रॉय भारत की पहली इंडियन महिला हैं जिन्हें बुकर प्राइज मिला था गॉड ऑफ स्मॉल थिंग के लिए। और पहली गीतांजलि श्री पहली महिला है जिनको पहली महिला क्या पहली इंडियन है जिनको हिंदी नॉवेल के लिए मैन बुकर प्राइज मिला है, पहली और आखिरी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो दोस्तों इसका God of small thing book जो अरुंधति राय की थी उसके लिए इन्हें उन ट्रांसलेशन किया था, उसके लिए भी अवार्ड मिल चुका है इन्हें 2014 में। और दोस्तों अभी अरुंधति रॉय की एक बुक आई थी आज़ादी, उसके लिए अभी जो है अरुंधति रॉय को भी अवार्ड मिला है। कहाँ पे अवार्ड मिला है उनको? Guinness book of world record Cristiano Ronaldo 200 match खेल लिया दोस्तों अपने देश के लिए। क्रिस्टियानो रोनाल्डो के नाम से सर्वाधिक गोल का भी रिकॉर्ड है अपने देश के लिए। हम Guinness book of world record की बात कही जाए तो अपने योगा डे पर भी बना Guinness book of world record. 135 से ज़्यादा देशों ने यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर में योगा किया मोदी जी के प्रतिनिधित्व में, और सूरत में एक लाख तिरपन हजार लोगों ने एक साथ योगा किया। ये दो Guinness book of world record 21 june को बने थे। दोस्तों इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने ओलंपिक ऑर्डर अवार्ड दिया है डब्ल्यू एच ओ के हेड टेड्रोस अधनॉम गेब्रेसियस को। दोस्तों कोरोना के फेज में भी बेहतरीन ढंग से टोक्यो ओलंपिक कराया गया। First P K Jaishankar award Acharya Gopi ji को दिया गया। German peace prize Salman Rushdie को दिया गया। और यूरोपियन एसे प्राइज उनके एसे की संकलन आजादी बुक के लिए अरुंधति रॉय को दिया गया है। ठीक है दोस्तों, चिकित्सा क्षेत्र में उनके योगदान के लिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मान दिया गया है डॉक्टर के वेणुगोपाल जी को। डॉक्टर के वेणुगोपाल जी को दोस्तों यहाँ पे सम्मानित किया गया है। ठीक है, ओके, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। आईएमए का हेडक्वार्टर दोस्तों कहाँ पे है? नई दिल्ली में है दोस्तों, ये बात याद रखिएगा। ओके, एक जुलाई को दोस्तों उन्हें ये अवार्ड मिलेगा। एक जुलाई आने भी वाला है। एक जुलाई को दोस्तों हम लोग कौन सा डे मनाते हैं? डॉक्टर्स डे, क्योंकि इस दिन दोस्तों विधान चंद्र रॉय का बर्थडे है, जो फ्रीडम फाइटर थे, वेस्ट बंगाल के सेकंड चीफ मिनिस्टर भी थे। एक जुलाई को जीएसटी डे भी मनाते हैं क्योंकि 2017 में जीएसटी आई थी। एक जुलाई को एसबीआई डे भी मनाते हैं क्योंकि 1955 में एसबीआई आया था। एक जुलाई को हम लोग चार्टर्ड अकाउंटेंट डे भी मनाते हैं क्योंकि उनका इंस्टीट्यूट आईसीएआई 1949 में आया था। ठीक है, और सलाम दिल से दोस्तों जो है ये एचडीएफसी योजना जो है एक प्रोग्राम सम्मानित भी करती है सारे जो है आपके किसको, डॉक्टर्स को। दोस्तों नेबेट के द्वारा अति उत्तम जो कैटेगरी है वो geological survey of India training institute को हैदराबाद को मिला है। एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज रामचंद्र गुहा को मिला है रेबल्स अगेंस्ट द राज के लिए। गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड दोस्तों जो है वो शक्तिकांत दास जी को मिला है। 2015 में रघुराम राजन जी को मिल चुका है दुनिया के बेस्ट गवर्नर का award. R S Christopher Bland prize Peterson Joseph को मिला है दोस्तों। और UNESCO Michel Battis award Jagdish S Bakan को दिया गया है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए वेरी गुड दोस्तों। Tip sport check ladies open में अपना दूसरा लेडीज यूरोपियन टूर किसने जीता है? तो ये जीता है दोस्तों दीक्षा डागर ने। किसने जीता है? दीक्षा डागर ने जीता है। ओके चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। इन्होंने थाईलैंड के ट्राइचार्ट चिंगलैब को हराया फाइनल में। अदिति अशोक के बाद दीक्षा डागर एकमात्र अन्य भारतीय महिला गोल्फर हैं जिन्हें दो या दो से अधिक एलईटी अवार्ड जीते हैं। उन्होंने टोक्यो 2022 में ओलंपिक का प्रतिनिधित्व किया था। किसने किया था बताओ, किसके बारे में यहां बताया जा रहा है ओलंपिक का प्रतिनिधित्व किया था? अदिति अशोक ने किया था, चौथे नंबर पे आई थी। ओके, और अब दोस्तों गोल्फ खिलाड़ी एक और नाम आ रहा है दीक्षा डागर। तो कभी-कभी खिलाड़ियों का ये गेम पूछता है आपके बैंक वैंक में, तो खासकर गेम ही पूछ के काम चला लेता है। दीक्षा डागर किस गेम से संबंधित है, अदिति अशोक किस गेम से संबंधित है, ये पूछ लेगा। जीव मिल्खा सिंह किस गेम से रिलेटेड है, वो तीनों के तीनों गोल्फर हैं। दोस्तों एमएसएमई डे कब मनाया जाता है? एमएसएमई डे दोस्तों 27 जून को मनाया जाता है। दोस्तों एमएसएमई डे दोस्तों माइक्रो किसे कहते हैं? माइक्रो कहते हैं दोस्तों पांच करोड़ तक के टर्नओवर और एक करोड़ तक के इन्वेस्टमेंट वाले को। दोस्तों स्मॉल किसे कहते हैं? स्मॉल कहते हैं पचास करोड़ के टर्नओवर, दस करोड़ के इन्वेस्टमेंट वाले को। दोस्तों मीडियम किसे कहते हैं? ढाई सौ करोड़ तक के टर्नओवर और पचास करोड़ तक के इन्वेस्टमेंट वाले को। यानी टर्नओवर में अगर इन्वेस्टमेंट को डिवाइड कर दोगे पांच से तो इन्वेस्टमेंट आ जाएगा दोस्तों, और इन्वेस्टमेंट में अगर पांच से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टर्नओवर आ जाएगा। अब बस तुम्हें देखना है कि तुम क्या याद रख सकते हो। दोस्तों तुम पांच पचास ढाई सौ याद कर सकते हो या एक दस पचास याद कर सकते हो।
ठीक है दोस्तों, एमएसएमई मिनिस्टर हमारे देश में नारायण राणे हैं। एमएसएमई रजिस्ट्रेशन के लिए दोस्तों उद्यम पोर्टल बनाया गया। एमएसएमई का वन स्टॉप सॉल्यूशन के लिए दोस्तों चैंपियंस पोर्टल बनाया गया। और एमएसएमई के लिए एक ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है सिडबी, जो एमएसएमई को लोन देती है। सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ में है, 2 अप्रैल 1990 को आई थी। एस रमन हेड हैं दोस्तों, एस रमन हेड हैं, याद रखिएगा। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। थीम क्या है इस साल की? Future ready MSME for India at the rate hundred. India at the rate hundred कब होगा? अभी अमृत काल चलेगा 2047 तक। इंडिया की आज़ादी के 100 साल पूरे होंगे दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार। 2017 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में यूनाइटेड नेशन ने एमएसएमई डे मनाने का फैसला किया था। ओके दोस्तों, केंद्रीय युवा और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने नई दिल्ली में भारतीय ओलंपिक संघ के आ, किस अभियान को हरी झंडी दिखाई है? तो दोस्तों भारत इन पेरिस अभियान को हरी झंडी दिखाई है अनुराग सिंह ठाकुर, जो कि हमारे देश के युवा खेल मंत्री हैं। पीटी उषा जो भारतीय ओलंपिक संघ की हेड हैं। Okay, Bharat in Paris programme जो है दोस्तों दिल्ली में चलाया गया, ये भी पूछा जा सकता है। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम कहाँ है, ये भी पूछा जा सकता है, दिल्ली में। और 7 किलोमीटर की छोटी मैराथन रखा गया दोस्तों। इसका उद्देश्य है 2024 में पेरिस में ओलंपिक गेम होने वाला है, उसके लिए जागरूकता पैदा करना और लोगों के अंदर दोस्तों जोश पैदा करना। पेरिस ओलंपिक 26 जुलाई से 11 अगस्त तक दोस्तों पेरिस फ्रांस में आयोजित होने वाला है। पेरिस ओलंपिक का जो शुभंकर है दोस्तों वो कौन है? Mascot of the Paris Olympic is the Phryge. Phryge based on the traditional small Phrygian hat that the mascot are shaped after. तो दोस्तों फ्रिज जो है वो पेरिस ओलंपिक का मस्कट है, याद रखिए। 2024 में पेरिस ओलंपिक होगा दोस्तों, 2028 में जो है वो लॉस एंजलिस में होगा ओलंपिक, और 2032 में ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा। विंटर ओलंपिक दो समर ओलंपिक के बीच में होता है, तो 2026 में मिलान इटली में विंटर ओलंपिक भी होगा। दोस्तों अभी कतर में फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ, अगला वर्ल्ड कप 2026 में यूएसए, मैक्सिको और कनाडा तीनों मिलकर के करेंगे। दोस्तों अभी इस बार क्रिकेट का वर्ल्ड कप भारत में हो रहा है, कल अब क्रिकेट वर्ल्ड कप का स्केड्यूल आ गया दोस्तों। और बताइए कि इंडिया पाकिस्तान का मैच किस दिन है और पहला मैच ऑस्ट्रेलिया के साथ किस दिन है दोस्तों, फटाफट बताइए कमेंट में। ये सब एग्जाम में नहीं पूछेगा इसलिए मैं नहीं बता रहा हूं। ओके दोस्तों किस राज्य के उद्योग और वाणिज्य विभाग ने सरकारी बैंक की जितनी कंपनियां हैं इकाइयों की पेशकशों की वृद्धि और दृश्यता में सुधार के लिए ओएनडीसी के साथ समझौता किया है? Which state department of industry and commerce has recently signed an agreement with ONDC? ONDC क्या है दोस्तों? अगर किसी को ऑनलाइन मार्केटिंग करनी है, ऑनलाइन बिजनेस करना है तो भारत सरकार की ओएनडीसी नेटवर्क पर उसको जुड़ना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कौन सा राज्य सरकार ओएनडीसी पर अपनी कंपनियों को जोड़ रहा है, अपनी सरकारी कंपनियों को? तो ये केरल सरकार है जिसने ओएनडीसी के साथ टाई अप किया है। ठीक है, क्लियर है। चलिए ओएनडीसी का भी फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है तो ये भी याद रखिएगा। ओके दोस्तों, उस एक्सरसाइज का नाम बताइए जो हाल ही में इंडियन एयरफोर्स द्वारा दोस्तों इंटीग्रेशन पर फोकस रखते करते हुए आयोजित किया गया। तो ये जो है दोस्तों एक्सरसाइज रणविजय इंडियन एयरफोर्स के द्वारा किया गया। इंडियन एयरफोर्स की बात की जाए दोस्तों तो 8 अक्टूबर 1932 को ये जो है आई थी और हिंडन में दोस्तों जो है इसको जो है मनाया जाता है, इसका हेडक्वार्टर है और हिंडन एयरबेस। और दोस्तों इंडियन एयरफोर्स के हेड है विवेक राम चौधरी। दोस्तों सुखोई एम के थर्टी की बात हो रही है। सुखोई दोस्तों रशिया से मिला हुआ हमें जो है लड़ाकू विमान है। ठीक है, क्लियर है, इसका परीक्षण यहाँ पे किया गया है, इससे प्रदर्शन किया गया है। यह अभ्यास उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में मुख्यालय वाले सीएसी के विभिन्न हवाई अड्डों पर भी किया गया। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र कार्यालय ऑन ड्रग्स एंड क्राइम द्वारा जारी वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट के अनुसार 2021 में वैश्विक स्तर पर कित, लगभग कितने लोगों ने ड्रग्स का इस्तेमाल किया? ये ड्रग मतलब ये मत समझ लीजिएगा दवाई की बात हो रही है, कल मैंने समझ लिया था कि दवा की बात हो रही है, लेकिन ये ड्रग्स वो वाला है, कोकीन, हीरोइन, नारकोटिक्स वाला है ना। अभी I S I S यानी सीरिया को नार्को स्टेट घोषित किया गया है, यानी उनकी इकोनॉमी यही ड्रग्स बेच बेच के हो रही है। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो पाकिस्तान भी ड्रग्स की सप्लाई पंजाब में करता है, जिसकी वजह से पंजाब की हालत खराब है, उड़ता पंजाब हो गया है। दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो करीब करीब दो सौ छियानवे मिलियन जो है लोगों ने ड्रग्स का इस्तेमाल किया। अब ये जो है दोस्तों क्यों बोला जा रहा है, क्यों अचानक से ये रिपोर्ट आई है? 26 जून को दोस्तों हम लोग ने ड्रग्स डे मनाया, 26 जून को ड्रग्स डे मनाया गया, तो ये रिपोर्ट आई है। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। दो सौ छियानवे मिलियन लोगों ने ड्रग्स का इस्तेमाल किया है। ओके, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
तो दोस्तों अगर आप देखा जाए तो World Drug Report released by the United Nation on the occasion of the International Day against drug abuse and illicit trafficking 26 June. Okay, 23% increase हुआ है दोस्तों, ड्रग्स लेने वालों की संख्या में उछाल आया है। 2021 में नशीली दवाओं का इंजेक्शन लगाने वाले लोगों का वैश्विक अनुमान 13.2 मिलियन, जो 2020 के से 18% अधिक है। और दोस्तों the number of people who suffer from drug use disorder also increase to twenty thirty nine point five million, forty five percent increase over ten years, ये भी रिपोर्ट आई है। दोस्तों निम्नलिखित में से किस बहुपक्षीय विकास बैंक ने हाल ही में नए स्वास्थ्य प्रभाव निवेश मंच को लॉन्च करने के लिए WHO के साथ टाई अप किया है? Which of the following multilateral development bank has have recently partnered with WHO to launch the new health impact investment platform? तो दोस्तों African Development Bank, European Investment Bank और इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक ने ये टाई अप किया है दोस्तों, ठीक है। बहुत सारे डेवलपमेंट बैंकों ने WHO के साथ दोस्तों जो है टाई अप किया है। डब्ल्यू एच सेवन अप्रैल 1948 को आई थी। टेड्रोस अदनॉम गेब्रेसियस इसके हेड हैं, जेनेवा हेडक्वार्टर है। 7 अप्रैल को ही इसीलिए हम लोग वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। हेल्थ फॉर ऑल इस बार की थीम थी। टेड्रोस अदनॉम गेब्रेसियस को अभी दोस्तों कौन सा अवार्ड दिया गया है? ओलंपियन ऑर्डर दिया गया है, ठीक है, क्लियर है। African Development Bank, European Investment Bank और इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक ने ये टाई अप किया है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि भाई बैंक्स, अगर इंटरनेशनल बैंक्स की बात करें तो उनके भी हेडक्वार्टर्स आपसे पूछे जा सकते हैं यहां से निकाल के। तो इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर जेद्दा सऊदी अरबिया में है दोस्तों, है ना। और यहीं पर मेरे हिसाब से अभी योगा वाला फेस्टिवल भी हुआ था पिछले साल, योगा केंद्र भी बना था। और यहीं पे इस्लामिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का भी हेडक्वार्टर है, जो इस्लामिक वाला है ओआईसी है, उसका भी हेडक्वार्टर है ना। अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है आदिबजान कोटे डी आइवर में। कोटे डी आइवर दोस्तों आईसीसी का मेंबर बना था, आईसीसी में 3 मेंबर जुड़े थे, उसमें से कोटे डी आइवर भी था। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है लग्जमबर्ग में, लग्जमबर्ग की कैपिटल भी लग्जमबर्ग है, यूरोपियन यूनियन का पार्ट है ये सब, किर्चबर्ग में यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक का। European Bank for Reconstruction and Development का हेडक्वार्टर लंदन यूके में है दोस्तों, याद रखिएगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर फिलीपींस की कैपिटल मनीला के मंडलयोंग में है।
Asian Inter American Development Bank का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है और वाशिंगटन डीसी में ही दोस्तों आपका वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है और आईएमएफ का भी हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में, ठीक है। और वर्ल्ड बैंक की पांच ग्रुप है, उनका भी हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। वर्ल्ड बैंक की पांच ग्रुप हैं, इनका भी हेडक्वार्टर है। कौन कौन सी हैं? IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, International Development Association, International Finance Corporation, International Centre for Settlement of Investment Disputes और मल्टीलैटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी। ये वर्ल्ड बैंक ग्रुप की पांच कंपनियां हैं, इनका भी हेडक्वार्टर वहीं पर है वॉशिंगटन डीसी में। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। उसके बाद वेस्ट अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर लोम टोगो में है, लोम टोगो में है। दोस्तों यूरोपियन सेंट्रल बैंक का हेडक्वार्टर जो है वो फ्रैंकफर्ट जर्मनी में है, फ्रैंकफर्ट जर्मनी में है दोस्तों, याद रखिएगा। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। उसके बाद दोस्तों आपको याद रखना है चाइना में एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है बीजिंग में है, जिसके वाइस प्रेसिडेंट उर्जित पटेल हैं, उर्जित पटेल हैं। और दोस्तों एक न्यू डेवलपमेंट बैंक है जिसे हम ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं, इसका हेडक्वार्टर शंघाई में है दोस्तों, जो कि चाइना में है और जिसमें नौवां मेंबर इजिप्ट बना है। पांच मेंबर तो ब्रिक्स वाले ही हो जाएंगे, Brazil, Russia, India, China, South Africa. इस बार साउथ अफ्रीका में ब्रिक्स मीटिंग हो रही है। और इसके अलावा उरुग्वे, यूएई, बांग्लादेश और इजिप्ट, ये नौ मेंबर टोटल हो गए। Okay okay, Beijing Asian Infrastructure Investment Bank में वाइस प्रेसिडेंट कौन है? उर्जित पटेल हैं, उर्जित पटेल हैं। ठीक है, क्लियर है। और कोई बैंक मुझसे छूट रहा हो तो भाई भूल चूक लेनी देनी। BIS bank for international settlement, इसका हेडक्वार्टर बेसल में है, स्विट्जरलैंड में। कोई बैंक मुझसे छूट रहा होगा तो माफ कीजिएगा। अभी यूक्रेन के सेंट्रल बैंक को बेस्ट सेंट्रल बैंक का अवार्ड मिला है। ओके ओके ओके, क्लियर है। हाँ बिल्कुल, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के हेड जीन लिक्विन है। ओके बिल्कुल, 1930 में आई थी बीआईएस, बीआईएस 1930 में आई थी, सबसे पुरानी बैंक वही है, बीआईएस ही है।
दुनिया की सबसे पुरानी जो इंटरनेशनल बैंक है वो यही है। और इसने अभी आरबीआई के साथ मिलकर जी ट्वेंटी टेक स्प्रिंट शुरू किया है। इसी बेसल में दुनिया भर के बैंकों के नियम बनते हैं, Basel one accord, Basel two norms, Basel तीन नियम, ये सब यहीं बने हैं दोस्तों। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। अब कुछ लोग जो है, दिव्या मुझे कहेगी कि सर हट जाइए, फोटो लेनी है, सर हट जाइए, जो है स्क्रीनशॉट लेना है, फोटो लेनी है। मतलब मैं दुनिया का पहला ऐसा प्राणी हूँगा, लोग कहते हैं सर सामने आ जाइए फोटो लेनी है, लेकिन मैं पहला ऐसा प्राणी हूं जिनको बोला जाता है कि सर हट जाइए फोटो लेनी है। ऐसा कैसे तुम लोग मेरा फोटो लेते हो, हटा करके कैसे फोटो लिया जाता है, मुझे आज तक समझ में नहीं आया। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में भारत के छात्रों के लिए तकनीकी शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार और करियर के अवसरों का विस्तार करने के लिए कितने अमेरिकी डॉलर का लोन दिया है? तो दोस्तों 255 मिलियन अमेरिकी डॉलर का लोन दिया है वर्ल्ड बैंक ने भारत में तकनीकी शिक्षा के लिए। वैसे दोस्तों भारत में वर्ल्ड बैंक जो है एक स्टार्स योजना भी चलाता है, स्टार्स योजना भी चलाता है, strengthening teaching and reading in the states. तो दोस्तों भारत में टीचिंग और रीडिंग को और बढ़िया बनाने के लिए स्टार्स प्रोग्राम भी चलाया जाता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है? ओके। तो दोस्तों जो है यहाँ पे ये बात याद रखिएगा कि वर्ल्ड बैंक का ऑफिशियल नेम आईबीआरडी है जो कि ये लोन देता है। ओके, लेकिन आई वर्ल्ड बैंक की एक है आईडीए जो है वो सॉफ्ट लोन गरीब देशों को देता है, सस्ते लोन जो है देता है, कंसेशनल लोन, सॉफ्ट लोन। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व ने यूनेस्को अल फोजान इंटरनेशनल पुरस्कार का पहला संस्करण नॉट जीता है? तो दोस्तों ये जीता है लीला हजाह ने। लीला हजा ने यूनेस्को का artificial intelligence frozen international prize study in USA जीता है। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? फाइव एक्सेप्शनल यंग साइंटिस्टों को यह अवार्ड दिया गया है अर्जेंटीना, कैमरून, चाइना, इजिप्ट और सर्बिया से। ठीक है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर दोस्तों पेरिस में है और यूनेस्को जो है 16 नवंबर 1945 को आई थी दोस्तों, और ऑड्रे अजोले मैडम हेड हैं इसके, ऑड्रे अजोले मैडम हेड हैं। और दोस्तों यूनेस्को ने 41 वर्ल्ड हेरिटेज साइट चुन ली है, इकतालीसवां अभी सऊदी अरब में मीटिंग होगी, डिक्लेयर हो जाएगा शांति निकेतन। शांति निकेतन जिसे गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने बनाया था, वहीं पे विश्व भारती यूनिवर्सिटी है जो भारत की सबसे ओल्डेस्ट लिविंग यूनिवर्सिटी है, याद रखिएगा ओल्डेस्ट लिविंग यूनिवर्सिटी है दोस्तों, ये याद रखिएगा। ओके, क्लियर है?
मेरा जो है एसी खराब हो गया क्या? तो ठीक है, क्लियर है बात समझ में? अच्छा, नहीं जीता है पूछा है, अच्छा अच्छा अच्छा, ओ ये हम सोचे कि अवार्ड का नाम है ये, मैंने <laughs> सोचा अवार्ड का नाम है। अच्छा चलिए, यूनेस्को ने जो है दोस्तों आप ये क्वेश्चन अभी परसों वीडियो के पेपर में आया था कि विश्व भारती यूनिवर्सिटी का की स्थापना किसने करी थी, क्योंकि न्यूज में रहा है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब देखो किसने जीता है, डॉक्टर फेडरिको एरियल ने जीता है अर्जेंटीना से। दोस्तों इन्होंने आरएनए का कुछ जो है डेवलप किया है, ठीक है, ओके। इसके बाद दोस्तों देखा जाए तो प्रोफेसर एबडॉन अटंगा, अटंगाना ने जीता है कैमरून से, ठीक है। इन्होंने मैथमेटिक्स में कुछ काम किया है, कैलकुलस, फ्रैक्शनल कैलकुलस में, डिफरेंशियल इक्वेशन में और मैथमेटिकल मॉडलिंग में। प्रोफेसर सियामी फू को मिला है चाइना से। अब तुम कहो सर इसको सियामी क्यों पढ़ रहे हैं, ऐसे ही वो लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो है इन्होंने डीएनए में कुछ काम किया है, ओके। डॉक्टर हेशन ओमरान जो है इजिप्ट से हैं दोस्तों, आ, इन्होंने दोस्तों जो है कुछ टूल बॉक्स डेवलप किया है जो कि चिप पे है दोस्तों, चिप के ऊपर कुछ काम करने के लिए electronic device, computer, phone, electric vehicle पर के सेमीकंडक्टर चिप को इफिशिएंटली क्रिएशन। अच्छा, चिप अगर सेमीकंडक्टर का बढ़िया से बनने लगे तो बाकी में ये बढ़िया काम इन्होंने किया है, इजिप्ट वाले ने किया है। चाइना, चाइना वाला करता तो हम लोग को मिलता ही नहीं। सर्बिया के डॉक्टर जेलेना व्लाडिक को दोस्तों जो है यहाँ अवार्ड दिया गया है। इन्होंने कुछ एरोमेटिक एंड मेडिकल प्लांट्स पर कुछ दोस्तों अपने जो है परीक्षण किए हैं। तो ये जो है पांच युवा वैज्ञानिकों को दिया गया है, अलग-अलग देशों के युवा वैज्ञानिक हैं, यंग साइंटिस्ट हैं, याद रखिएगा, ओके। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो प्रोफेसर जो ये चाइना के हैं, इन्होंने मानव अवशेषों तलछटों से डीएनए ले लेके एक लाख साल तक फैली यूरेशियन आबादी का दोस्तों मानचित्र तैयार किया है, ओके।
दोस्तों उस रिसर्च इंस्टीट्यूट का नाम बताइए जिसे हाल ही में अपने आदित्य एल वन सौर मिशन के लिए इसरो को सौर पराबैंगनी इमेजिंग टेलीस्कोप दिया है। दोस्तों आदित्य एल वन जो है एक सोलर मिशन इंडिया की तरफ से जाने वाला है, जो इसरो भेजने वाला है। तो उसमें बहुत सारे उपकरण लगेंगे जो कि उस सूर्य की एनर्जी और सूर्य की किरणों और सूर्य के जो है स्ट्रक्चर पे और अंदर की स्थितियों पे दोस्तों अनुसंधान करेंगे। तो यहाँ पे एक solar ultra violet imaging telescope किसने दिया है दोस्तों इसरो को बना करके, तो ये inter university centre for astronomy and astrophysics ने दिया है। इसरो 15 अगस्त 1969 को आई थी, बेंगलोर हेडक्वार्टर है। दसवें हेड हैं एस सोमनाथन जी, और जो इसरो का हेड होता है वही स्पेस मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी भी होता है, स्पेस डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी भी होता है। और ये मिनिस्ट्री डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर के पास होती है और किसी को इसका प्राइम मिनिस्टर नहीं बनाया जाता है। हाँ, मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स प्रधानमंत्री के पास जो भी मंत्रालय है उसके मिनिस्टर ऑफ स्टेट ये क्या नाम है, जितेंद्र सिंह जी जरूर है। पहले हेड थे विक्रम साराभाई दोस्तों, याद रखिएगा, जिन्हें इंडियन स्पेस साइंस का फादर कहा जाता है। आप इस टेलीस्कोप का दर्शन भी यहाँ पे कर सकते हैं दोस्तों, solar ultraviolet imaging telescope. Okay, clear है? चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। इंडियाज फर्स्ट मिशन है आदित्य एल वन, जो कि सूर्य की दोस्तों जो है पे अध्ययन करने के लिए जा रहा है आदित्य एल वन। ऐसे ही हमारा दोस्तों गगनयान भी जा रहा है। ओके, तो दोस्तों हाई रिजोल्यूशन पिक्चर ये भेजेगा सूरज का, आप लोग देखिएगा। दोस्तों यहां पर लिखा है कि किस चीज के डेवलपमेंट किया था जिसकी वजह से उन्हें केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज मिला था। तीन लोगों को मिला था, उनमें भी वो एक थे जिनका नाम था जॉन बेनिस्टर गुडइनफ, इनका निधन हो गया है। तो दोस्तों इन्होंने ऐसी चीज डेवलप करी थी, 2019 में तीन लोगों को अवार्ड मिला था केमिस्ट्री का। ऐसी चीज डेवलप करी थी गुड इनफ ने जिसके बिना आज तुम ना मोबाइल चला रहे होते, ना लैपटॉप चल रहा होता, ना कोई भी वायरलेस चीज चल रही होती, ना आप इन्वायरमेंट फ्रेंडली सोलर पैनल की कल्पना कर पाते, ना आप इलेक्ट्रिक व्हीकल की कल्पना कर पाते, कोई भी चीज वायरलेस नहीं चल पाती।
इन्होंने लिथियम आयन बैटरी की खोज की थी। लिथियम आयन बैटरी की खोज की थी दोस्तों, जिसकी वजह से इन्हें अभी 2019 में केमिस्ट्री में नोबेल प्राइज मिला। और 2019 में ही अभिजीत बनर्जी और उनकी वाइफ एस्थर डुफ्लो और उनके दोस्त माइकल क्रैमर को economics का नोबेल प्राइज मिला था। गरीबी को दुनिया से हटाने के उनके प्रैक्टिकल अप्रोच, झुग्गी झोपड़ियों में जा जाके जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किए थे उसकी वजह से मिला था। अभिजीत बनर्जी दूसरे भारतीय थे जिन्हें नोबेल प्राइज अर्थशास्त्र का मिला। 1998 में वेलफेयर इकोनॉमी को के लिए अमर्त्य सेन को मिला था, जो पहले भारतीय थे। ठीक है, लिथियम रिजर्व दोस्तों भारत में नहीं मिल, आ, मिला था अभी तक। अभी एक ही साल मिला तो तीन जगह मिल गया। कश्मीर में पहला मिला रियासी जिला में, फिर कर्नाटक के मा, मांड्या जिला में मिला, फिर राजस्थान के डेगाना जिला में मिल गया। ज्यादा मिला है, 80% खपत वहीं से हो जाएगी। दोस्तों दुनिया में लिथियम रिजर्व सबसे बड़ा कहां पर है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। खपत तो चाइना कर रहा है, सारा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस तो वही बना रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा लिथियम रिजर्व है कहां पे, ये क्वेश्चन आया था आपके एग्जाम में, ये जरूर आप लोग पढ़ लीजिएगा। बताइए जरा कमेंट में। तो जॉन बेनिस्टर गुडइनफ जी का जो है निधन हो गया है। लिथियम आयन बैटरी के जनक हैं दोस्तों, co inventor of lithium ion battery. Okay, clear है। चलिए, जेना जर्मनी में दोस्तों जो है 1922 में इनका जन्म हुआ था। तो दोस्तों इन्हें जो है national medal of science Charles Stark Draper book पुरस्कार 2014 में मिला, 2011 में अवार्ड मिला, कोपले मेडल 2019 में मिला है। दोस्तों एथलीट सुतीर्था बनर्जी और यहिका मुखर्जी इस साल कंटेंडर खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बने। वे निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? तो दोस्तों ये टेबल टेनिस से संबंधित हैं। टेबल टेनिस खिलाड़ियों को दोस्तों पैडलर कहा जाता है। टेबल टेनिस चाइना का नेशनल गेम है और दोस्तों table tennis federation of India के हेड दुष्यंत चौटाला की वाइफ मेघना अहलावत है। दुष्यंत चौटाला मुख उप मुख्यमंत्री हैं हरियाणा के। भारत स्थित बैटरी सामग्री फर्म एप्सिलॉन एडवांस मटेरियल ने ग्रीन टेक्नोलॉजी के माध्यम से प्रोड्यूस्ड उच्च क्षमता वाली एनोड सामग्री की सप्लाई के लिए 50,000 टीपीए यूनिट स्थापित करने के लिए अमेरिका में कितने रुपए निवेश करने की योजना बनाई है? 650 मिलियन यूएस डॉलर दोस्तों जो है ये जो है भारत की बैटरी मटेरियल फर्म है, ये वहां पे डेवलप करने जा रही है, वहां पे निवेश करने जा रही है एप्सिलॉन। ठीक है, क्लियर, एप्सिलॉन कंपनी का नाम है। ओके, क्लियर है। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
तो दोस्तों वर्तमान में यह सिंथेटिक ग्रेफाइट एनोड प्रसंस्करण सुविधा अमेरिकी इलेक्ट्रिक वाहन बैटरी उद्योग में सबसे बड़ा भारतीय निवेश है, यानी इंडियन भी वहां निवेश कर रहे हैं। दोस्तों ये भी एक बार क्वेश्चन आया था, क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी एक्ट कब आया? Credit information company CIC act कब आया? 2005 में। आरबीआई द्वारा सीआईसी दोस्तों ऑपरेट किए जाते हैं और भारत में चार सीआईसीज हैं, ये भी क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। और ये एस मैंने जानबूझ के छोटा लिखा है, प्लूरल में ऐसे ही लिखा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों निम्नलिखित में से किस संगठन को अधिनियम में उल्लिखित प्रावधानों का उल्लंघन अनुपालन न करने पर भारत में कार्यरत वित्तीय संस्थाओं पर मौद्रिक दंड लगाने का अधिकार है? तो ये आरबीआई को अधिकार है, आरबीआई को अधिकार है दोस्तों जो है non compliance with the provision mentioned in the act. क्या है इस एक्ट में प्रोविजन कि जितनी भी सीआईसीज हैं, जैसे सिबिल है, इसको डिफॉल्टरों की लिस्ट भेजनी होती है। भारत के सभी बैंकों को हर छह महीने में डिफॉल्टर्स की लिस्ट भेजनी होती है। जो बैंक नहीं भेजता है उसके ऊपर जुर्माना लगाया जाता है। सिबिल का जो स्कोर तीन डिजिट का होता है, अगर खराब स्कोर है तो आपका ढाई सौ के लगभग में होगा, अच्छा स्कोर है तो साढ़े सात सौ के लगभग में होगा। तीन सौ से नौ सौ के बीच में, सॉरी तीन सौ से नौ सौ के बीच में इसका जो है होता है दोस्तों स्कोर, यानी साढ़े तीन सौ है तो खराब है और साढ़े सात सौ आठ सौ है तो बढ़िया है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों सीआईसी कितने हैं हमारे देश में जो हमारी रेटिंग करते हैं, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो चार हैं दोस्तों, सी सिबिल है, एक्सपीरियन है और सी आर आई एफ है और एक और कंपनी है, कोई एक और कंपनी है, ठीक है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है दोस्तों। छह सी आर ए हैं क्रेडिट रेटिंग एजेंसी जो कंपनियों की रेटिंग करते हैं। वो दोस्तों ब्रिकवर्क था तो सात थे, अब छह बचे हैं, जिसमें क्रिसिल सबसे बड़ा है जो 1987 में आया था, मुंबई हेडक्वार्टर है, वो सबसे बड़ा। इक्वीफैक्स है चौथा, अच्छा वेरी गुड, इक्वीफैक्स, CRIF, Experian और सिबिल, ये चार सीआईसीज हैं, वेरी गुड। दोस्तों अभी आरबीआई ने 30 लाख की पेनाल्टी जो है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक पर लगाया है दोस्तों। केवाईसी के नियमों का पालन नहीं हुआ था, केवाईसी डायरेक्शन 2060, 2016 का पालन नहीं हुआ था, ठीक है। आरबीआई ने चौबीस लाख पचहत्तर हजार का जो पेनाल्टी है दोस्तों वो जो है एक्सपीरियन सीआईसी पे लगाया है। जैसे चार सीआईसी है जिसमें एक्सपीरियन है उस पर लगाया है दोस्तों मुंबई पे। 26 लाख की पेनाल्टी उसने दोस्तों सिबिल पर लगाई है। सिबिल भी दोस्तों जो है आपकी सीआईसी है, तो दो सीआईसी पे तो जुर्माना लग गया खचाक से। बात समझ में आ रही है उसके बाद दोस्तों चौबीस लाख पच्चीस हजार का जुर्माना इक्विफैक्स पे भी लगाया गया है, यानी हमको लग रहा है किसी को नहीं छोड़ा गया। सीआरआईएफ पे भी लगाया गया, यानी चारों सीआईसी पे यहाँ पे जुर्माना लगते हुए दिख रहा है, है ना। और देखिए चारों का हेडक्वार्टर मुंबई में ही है, तो ये अच्छी बात है, हम लोग को याद नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो चारों सीआईसी पर जुर्माना लगाया गया है दोस्तों, याद रखिएगा। ओके, सीआईसी एक्ट कब आया था? 2005 में। तो ये क्वेश्चन भी आया था आप लोग के एग्जाम में। वित्त मंत्रालय ने केंद्रीय बजट में घोषित एक विशेष सहायता योजना के तहत चालू वित्तीय वर्ष में 16 राज्यों के लिए कितने रुपए के पूंजी निवेश प्रस्तावों को मंजूरी दी है? तो छप्पन हजार चार सौ पंद्रह करोड़। दोस्तों राज्यों को जो है इंटरेस्ट फ्री लोन देने का वादा किया है भारत सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए। दोस्तों आप लोग को बताना है कि आरबीआई ग्रेड बी के लिए जो फाइनेंशियल करंट अफेयर की क्लास अनअकैडमी ऐप पे मैं चला रहा था रात को 9 बजे, अब यूट्यूब पे बेस्ट 206 मंथ करंट अफेयर क्लास होने लगी, तो वो क्लास मैं सुबह करना चाह रहा हूँ, अर्ली मॉर्निंग। तो 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे आप लोग टाइम बता दो मुझे फाइनेंशियल करंट अफेयर की क्लास करने के लिए। पोल के थ्रू केवल फाइनेंशियल करंट अफेयर की क्लास होगी आरबीआई ग्रेड बी वालों के लिए, तो बता दो आप लोग उसकी टाइमिंग। बसंत ने 10 बजे बोला है और श्रेयसी ने 9 बजे बोला था कल, मुझे इतना याद है। बाकी आप लोग बता दीजिए अर्ली मॉर्निंग, क्योंकि शाम को तो हम लोग बिजी हैं, है ना दोस्तों। ये क्वेश्चन हो गया ना। हम्म, देखिए यहाँ पे बोला गया था 2023-24 में बजट में कि ये 1.3 लाख करोड़ रुपए तक 50 साल का इंटरेस्ट फ्री लोन स्टेट्स को दिया जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये याद रखिएगा, ठीक है। मुझे याद था, मैंने बता दिया, अब यहाँ पढ़ा लिख भी लिया, लिखा भी हुआ है, तो ये देख लीजिए आप लोग। दोस्तों निम्नलिखित में से किसे डीबीएस बैंक द्वारा भारत के लिए संस्थागत बैंकिंग के प्रबंध निदेशक और प्रमुख के रूप में अपॉइंट किया गया? Who among the, uh, uh, who among the following has been appointed as the managing director and head of institutional banking for India by DBS Bank? तो डीबीएस बैंक के दोस्तों जो है इंस्टीट्यूशनल बैंकिंग फॉर इंडिया के हेड जो है वो रजत वर्मा चुने गए हैं। कौन चुने गए हैं? रजत वर्मा चुने गए। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों प्रसिद्ध credit rating agency Standard and Poor Global ने वित्त वर्ष 2024 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि का अनुमान कितने परसेंट पर बरकरार रखा है और कहा है कि यह एशिया पैसिफिक देशों में सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था होगी? तो ये 6 परसेंट पर बरकरार रखा है, 6 परसेंट पर बरकरार रखा है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अभी हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट आई थी 7.2 परसेंट। दोस्तों जेम पोर्टल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन सा कौन सी बात जो है जेम पोर्टल के बारे में सही है? एफिशिएंट, ट्रांसपेरेंट, इंक्लूसिव। तो दोस्तों जो है अगर देखा जाए तो जेम पोर्टल जो है वो 2016 में लॉन्च हुआ था ministry of commerce and industry यानी पीयूष गोयल की मिनिस्ट्री के द्वारा। ठीक है, जेम पोर्टल है क्या? भारत सरकार के सारे डिपार्टमेंट, सारे मंत्रालयों को यहीं से खरीदारी करनी है, यहीं से कुछ भी आपको खरीदना है इसी पोर्टल से खरीदना है। जेम पोर्टल पर उबर टैक्सी भी आ गई है तो उसी से करना है। रेजर पे को भी इसमें जो है वो किया गया है। क्या यार ये क्या हो रहा है? जेम पोर्टल को अभी जो है चुना गया है दोस्तों आ, क्या कहते हैं, रेजर पे को पेमेंट के लिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों अगर हम लोग देखें तो portal facilitate online purchase of goods and services by all the central government ministries and department, ये बात सही है। तो दोस्तों जो है इसके अलावा जो पॉइंट है वो जो है दोस्तों क्या है, गलत है। ओके चलिए, government e market place highly secure है, ऑडिट हो जाती है, सरकारी विभाग और मंत्रालय घपलेबाजी नहीं कर पाते, किसी अपने परिचित को ठेका नहीं दे पाते, तो सारी चीज़ें एकदम ट्रांसपेरेंट रेट पर मिलती है, एक जगह पर मिलती है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों इन्फोसिस नहीं टीसीएस को जेम पोर्टल को चलाने का रखरखाव का ठेका मिला है। टीसीएस ने दोस्तों प्राप्त किया है जेम पोर्टल को चलाने का ठेका। ठीक है, यानी इस पोर्टल को कौन ऑपरेट करता है? टीसीएस ऑपरेट करता है, याद रखिएगा। ठीक है, वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि भारत के सबसे बड़े सॉफ्टवेयर निर्यातक टीसीएस सबसे बड़ी कंपनी है हमारे यहाँ रिलायंस के बाद, उसको दोस्तों उसने ये अनुबंध को, कॉन्ट्रैक्ट को जीता है। ओके, तो दोस्तों वाणिज्य मंत्रालय द्वारा 9 अगस्त 2016 को ये government e market place portal launch किया गया था। 9 अगस्त को 2016 में लॉन्च किया गया था। दोस्तों दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड जो है एक ज्वाइंट वेंचर है जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और किस कंपनी के द्वारा बनाया गया ये कंसोर्टियम है। तो ये दोस्तों जीएमआर ग्रुप, फ्रेपोर्ट एजी और ईरामेन मलेशिया के द्वारा जो है फॉर्म किया गया है। Delhi airport operator said that it has introduced self baggage drop facility at terminal 3 which will help reduce the waiting time for passenger at the airport. तो क्या फैसिलिटी उसने शुरू किया है? सेल्फ बैगेज ड्रॉप सुविधा, ठीक है। सेल्फ बैगेज ड्रॉप सुविधा को दोस्तों जो है 15-20 मिनट और आपको कम लगेगा। ओके, चलिए दिल्ली एयरपोर्ट पर दोस्तों डीजी यात्रा भी शुरू की गई थी, भारत के 3 एयरपोर्ट्स पर की गई थी, बेंगलोर के केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट पर, वाराणसी के लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट पर। उससे भी टाइम बचता है बोर्डिंग पास और इन सब का वेरिफिकेशन का। आपकी फेस ऑथेंटिकेट करके ही वेरिफिकेशन हो जाएगा, किसी आपको डॉक्यूमेंट को दिखाने की, बोर्डिंग पास दिखाने की जरूरत नहीं है। तो डीजी यात्रा का सबसे सफल जो इम्प्लीमेंटेशन है वो वाराणसी के लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट ने किया दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों PDF मैंने GA by piyush sir Telegram पे दे दिया है, सारे दिनों का दे दिया है, जितने दिन का बाकी था, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, सारे दिन का दे दिया है दोस्तों। सुबह 6 बजे ये क्लास होती है। wifistudy live पर भी आप लोगों को दोस्तों PDF मिल जाएगा। लाइक करिए, शेयर करिए, बेल आइकन दबाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से, ठीक है। सभी लोग लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, कम से कम दो दो तीन तीन दोस्तों को अपने जोड़िए, क्योंकि इससे ज़्यादा current affairs कहीं भी नहीं मिलता है दोस्तों। क्योंकि हर एक नंबर इंपॉर्टेंट है। अगर आप 10-12 current affairs वाली क्लास कर रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं अपना नुकसान कर रहे हैं। आप तो पूरा भरोसा कर रहे हैं कि आपने सब पढ़ लिया, लेकिन आपको यही नहीं पता कि कौन कौन से current affairs छूट गए, कौन कौन से current affairs छूट गए दोस्तों, ये आपको नहीं पता चलेगा। तो इसलिए दोस्तों हर चीज़ पढ़िए जो इंपॉर्टेंट है, नहीं इंपॉर्टेंट है। आज एल आई सी ए डी ओ के जो रिजल्ट आए हैं, बच्चों ने जो मैसेजेस भेजे हैं, उससे हम लोग को भरोसा और बढ़ा है कि हमारे बच्चे ज़्यादा जो है अटेम्प्ट करके आ रहे हैं और सिलेक्शन प्राप्त कर रहे हैं। तो एल आई सी ए डी ओ में जिन लोगों की सफलता अर्जित हुई है उन सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और दोस्तों क्वेश्चंस छोड़ने नहीं है, कोई भी दिन मिस मत करिए, हर जिस, किसी भी तरीके से उसको पढ़ डालिए और नोट्स बनाइए। नोट कमाना है तो नोट करना होगा, सीखना बंद तो जीतना बंद। There is no earning without learning. Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, bye bye, take care, love you all, have a nice day.